परिक्षा केंद्र में एक्जाम कराय ज़ाने को लेकर 36 गड़ के DL8 के चात्रों में आक्रोश तेखा गया गुसाय चात्रों ने रायपुर में मादमिक शुक्षा मंडल का घहराफ किया और अपनी मांगों को लेकर ग्यापन सौपा चात्रों का कहना है कि पहले उन्हें प्रोमोशन दे दिया गया था सैकेंड एर की ओनलाइन क्लास भी चली लेकिन अब टाइम टेबल जवारी कर दिया गया है कि परिक्षा देना है चात्रों ने मादमिक शुक्षा मंडल पर भेदभाव का आरोप लगाते हुए कहा है कि उन्हें भी प्रोमोशन देना चाहिए नहीं तो वह परिक्षा का बहिश्कार करेंगे यहां उपस्तित हुए हैं अपने जनरल प्रोमोशन के मांग के लिए हम लोगों को जनरल प्रोमोशन दिया जा जीज भाती assignment के अधार पर second year को जनरल प्रोमोशन दिया गया है उसी तरह हमें भी जनरल प्रोमोशन दिया गया है सत्या राजपुद हमारे साथ में जुड़ गया है समवदाता जैसे कि पहले आदेश आया था कि अंतिमियर के जो चात्र है उनका परिक्षा लेना है वह भी एसाइमेंट के जरिए उनकों के अधार पर उनकों पास किया जाएगा और जो फश्टिया और शेकेंडियर हैं उनको जर्रल प्रमोशन दे दिया जाएगा लेकिन अभी क्या यह दूवर्शी पाठ्षे करम है जिसको देखते हुए यहां पर पहले तो इनको जर्रल प्रमोशन दे दिया गया था फिर अभी जो दस्वी बार्वी के पूरक परिक्षा का आयोजन किया गया है जिसको तरकार भूल गई थी और जब लगतार खबर चपी और लोगों को जब प्रमोशन नहीं होगा आपको परिक्षा देना होगा तो ऐसे में तमाम जो प्रदेश के जो चात रहें लगभाग छे आजार डिये ले डाइट के जो चात रहें वो कल माधनिक शिक्षा मंदर बहुते थे और वहां अधिकारी जो है बात करने के लिए तयार नहीं थे तब लोग उग रहोकर वहां पर विरोध प्रदेशन करने लगे और उसके बाद वो शिक्षा मंदरी गया है लेकिन उनकी वहां कोई सुनवाई नहीं हुए उनका ग्यापन लेकर उनको रिस्टीविंग दिया गया आज वह उग रहोकर आगे के लिए वह अपने रणीती बनाते हुए आज हरताल पर बेट गए है और उनके लगा तरमाल है को जन्कोंग नोप्र परफोसंगी देते हैं जा उनको इसाइमें की मांगें पूरी होती है यह नहीं है हमारे शूरुने के लिए तमाम अनकारी साचा करने के लिए बहुत शुक्रिया आपका जोर कम बशांट